नमस्कार दोस्तों स्वागत हमारी यूपिलाइफ हंड्रेट नूज पर आईए सुरबात करते हैं खबरों से सरकारी और जुनाओं से बेखबर हैं गिरामिर विकास के नाम पर गिराम परदान बने हैं अंजान गिरामिर वा सफ़ाई कर्मी ने मिलकर भंशा चारवा विकास के नाम पर जमकर किया परदर्सन सास्तानों परदासन से मांगी ने आएं मीदिया के माध्यम से लगाई गोहार जी हाँ मामला है उत्तर परदेश के पहराईच के ग्राम पंचैत मुस्लिम पुरा मजरा जुजया पुरुआ का जहां पर विकास को लेकर ग्राम में काफी आकरोस का माहुर बना हुआ है परदान को पांस साथ पूरे होने के बाद भी विकास जीरो पर है एक तरफ जहां पर विकास को लेकर सरकार पानी की तरह पैसा बहार रहे तो वहीं कुछ ग्राम परदान केवल अंजान बने बैटे हैं इस ग्राम पंचैत में जब सफ़य कर्मी गीता मिसरा जी की पोश्टिंग हुई तो उन्होंने जब इस गाउ में आये हुए तो ग्रामों की समस्या देखकर आख में आसू भर ले आएं और ग्रामों की उदास नीता को देखते हुए सासन परतासन से नियाई की गोहर लगाई है अब देखना है कि एक सफ़य कर्मी की मेरत रंग लाती है या फिर ग्राम परदान का बोल बाला रहता है हमारी खास रिपोर्ट आहमाद हुसेन के साथ राज्यू कुमार सिंग की एस पेसल रिपोर्ट आए ले चलते हैं क्राम पाल क्या समसिया है आपको यहां तो सारी समसिया है हमें लोगन का यहां कुछ नहीं मिल दा है डृट पंचाईत है लॉट नाली कुछ हो रही है नहीं है मोके पर कोई स्कूल है कि बच्चे स्कूल को पढ़ने जाएं यहां जो परधान हो जाता है वो अपने के लिए बिलकुल वह नामें लड़े करें जुडिय को in रसमारे कं सब्कारण जूडिय को परधान इन परधान है क्या समस्या है आपको आप बहुत स्सारी प्रधाइज ऐसा है ना सुध चाले लोगों की बनी है और भी बिरंगरे हो इसलिए आप लोग ने यह एक जनता करके जो है यानि हमारे परदान मंत्रे मुखमंत्री जिसे अनुरोद किया है कि हमारी समस्या को सुना जाए क्या नाम है आपका बैसा रानू रानू कौन सा गिराम पंचाई थे यह कि आपको समस्या यहां कुछ मिलत ना है कुछ नाम है अंगर का जोड़िया परौवाए आपको कि आपका क्या नाम है जीता कहां रहती है आपको क्या समस्या है ना तो कालूनी मिला ना तो गल्ला मिला आपने कभी वीडियो साथ से सिखाइट किया अपका ग्राम पंचे मुसलमपूर है विडियो साथ यहां कभी नहीं आया है और मंतरी जी भी कभी नहीं आया है आप लोगों ने परदान से अपनी समस्यां को बताया तो कभी वीडियो साथ नहीं आया कि आपने सिकाइट किया आपको परदान मंतरी आवास योजना में नाम दिया गया तो चालम नहीं दिया गया अपको परदान मंतरी आवास योजना में कोई नहीं दिया जाओ तो कहीं कि जाओ नहीं दिया जाओ तो कोई नहीं आया है कि अपको भी आवास नहीं मिला आप नहीं धिश्काया जो फुटेट परदान मंतरी आप यहाद कर दो किया आपको जाना चाहिए ना खंड मिकास अधिकारी सिकायत करने परद्धान जी का क्या नाम है क्या समस्यावताई यह कुछ यह नाय मिल रहा है ना सवचाला ना दरिया बेज नारे कालोंनी कुछ चुनाइब लड़िका इस बारे में आपने परद्धान जी से बात किया परद्धान जी कहीं दूसरे गाव में रहते हैं मुसलमपुर में अभी तक देखने नहीं आया है क्या नाम है क्या नाम है क्या समस्या बता रहे थी है क्या बादी आखा है कि कमो बना कालोंनी माई या करे दो झालों रिखने यह पार रहे हैं इस प्रद्धान जी से बाना हुआ है क्या नाम है क्या नाम है ता अत्या समस्या बताई यहां क्या नाम है आपका मेरा नाम गीता मिश्रा है यह कौन से ग्राम पंचाईत है यह जोडिया पुरुआ है यहां के परधान कौन है यहां के सर परधान मुएन यह बताएं मैं जानकारी लेना चाहता हूं कि किस पोस्ट पर आप यहां पर आई हैं कितने दिन से आई हैं हमको आते हो गया मतलब मेरा घर है कॉंड़ा हमको आते हो गया यहां दो साल रहने हो गया मतलब हमारे जब हम सीपल पिलाग पहुंचे तो सब्सक्राइब तो सारे साल आई लोग यहां कुछ नहीं मिल्ला है यह कौन सा गराम पंचाइद है मोजब सलमपूर परधान आपके कौन है मुखेर आपको ब्लाक वंचा है सीफूर जिला कवंचा है जी अवारेस क्या समसिया किसी को अवास मिल ढाये ना यहां रोड भल्र जोकी स्कूल को पढ़ने जाएं यह जो परधान हो जाता है वो अपने के लिए बिल्कुल हो जाता है, लोट के कोई आता नहीं है. इसलिए आप लोग ने यह जनता करके जो है, यानि हमारे प्रदान मंत्री मुख मंत्री जिसे अनुरोध किया है.